नमस्ते, लटाज किचिने में मैं लताजायण आपको स्वागत करती हूँ आमका अचार बहुत ही टेस्टी लगता है और खाने के टेस्ट को दुंगना कर देता है लेकिन कोई भे अचार डालने के लिए समय चाहता है और कई दिन बाद वो खाने लाए होता है लेकिन मैं आपके साथ एक ऐसी रेसिपी शेयर कर गई हूँ जो आप तुरंट अचार बना कर खा सकते हैं तो आईए आम का अचार बनाना शुरू करते हैं मेरी नई रेसिपी पाने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल का बटन दबाईए आम का इंस्टेंट अचार बनाने के लिए मैंने ये 250 ग्रैम कच्चे आम लिए हैं इनको मैंने पहले पानी से वाश किया और उसके बार फिर सूखे साफ कपड़े से पोच लिया अब कच्चे आम को पिलर की हल्फ से छिल दूँगी इसका ग्रीन वाला छिलका हटा देगी ऐसे ही मैं सारा आम पिलर से छिल दूँगी यह मैंने सारे कच्चे आमों को छिल लिया है अब मैं इनके छोटे छोटे पीसीज बनाऊ गई इसका बीच का यह सीड निकाल देंगे अब इनके और छोटे छोटे पीसीज बना देगे वैसे आप अपने मंचा ही आकार के पीसीज काट सकते हैं ऐसे ही हम सारे कच्चे आमों के पीसीज बना लेंगे अब एक नॉन स्टिक पैन लेंगे पैन के नीचे गैस ओन करेंगे और पैन में टू टेबली स्पूम मस्टर्ड रॉयल डालेंगे ओइल को बहुत अच्छी तरह गरम होने देंगे ओइल गरम हो गया है अब हम गैस ओफ कर देंगे अब इसमें हम एक चुप्ती हिंक पाउडर डालेंगे हिंक का टेस्ट अचार में बहुत अच्छा लगता है थोड़ा ठंडा होने देंगे ओइल को वन एंड हाफ टी स्पून इसके अज़र हम मेथी पाउडर डालेंगे मेथी को मैने पीस के रखा हुआ है अब हम इसको इसमें डालेंगे दनिया पाउडर डालेंगे वन एंड हाफ टेबिल स्पून सॉफ पाउडर डालेंगे यह सॉफ पाउडर दरदरा पिसाग गए मसाले तेल को थोड़ा थंड़ा हुने के बार डालें वरना मसाले जल सकते हैं अब इसमें 1 बाई 4 टी स्पून हल्दी पाउडर डाल देंगे 2 टी स्पून सॉय डालेंगे या अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डालेंगे अब इसमें सबसे लास्क में हम 1 बाई टी स्पून लाल मिर्च पाउडर डालेंगे अब इस मसाले में आम के पीसिस डालेंगे आम के पीसिस डालकर हम इसको मिला देंगे अब पैन के नीचे जैस ओन करेंगे और इसको 30 सेकिंड के लिए सोटे करेंगे आम के पीसिस के उपर मसाला अची तरह से कोट हो गया है अब अचार को एक काच के बाउन में निकाल लेंगे आम का इंस्टेंट अचार बनका तैयार है इसको आप ठंडा हुने के बाद किसी ग्लास की बाउल में रखका फ्रीज में स्टोर कर सकते हैं और 15-20 दिन खा सकते हैं यह अचार बहुत ही टेस्टी लगता है इसे आप रोटी, पूरी, पनाठा, चावल कभी भी किसी चीज के साथ भी खा सकते हैं और यह अभी से हम इस अचार को खाना शुरू कर सकते हैं आम का इंस्टेंट अचार देखने के लिए धन्यवाद कोर सकते हैं आम का अचार अचार यहाँ भी कुछार देखने के लगची भी कर चारवचया है ज़न्यवाद